अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Manahil Tailor. आज की इस वीडियो में हम Printed kurti के लिए बहुत ही खूबसूरत सा Neck Design बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए ये मैंने बुकरम का पीस लिया है। इसकी लंबाई हमने पंद्रह इंच ली है और चौड़ाई हमने साढ़े चार इंच ली है। उसके बाद इस पीस को इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और नीचे की साइड हमने दो इंच ऊपर करके एक निशान लगाना है और इस तरह से वी शेप दे देनी है। अब इसी हिसाब से हम बुकरम की कटिंग कर लेंगे और इस पीस को हम कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। इस तरह से देखिए मैंने पेस्ट कर लिया है। अब थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब इस तरह से फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम इस पीस को इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और इसके सेंटर पे Tailor चौक की मदद से इस तरह से निशान लगा लेंगे। उसके बाद अब हम कमीज़ के सेंटर पे भी इसी तरह से निशान लगा लेंगे और जितनी आपकी गले की लंबाई हो उस हिसाब से आप यहाँ पे निशान लगा लें। उसके बाद ये जो पीस हमने बना के रखा है इसको आपने जहाँ पे गले की लंबाई हो वहाँ से थोड़ा सा ऊपर करके रखना है इस तरह से, बिल्कुल सेंटर पे, और उसको पिन के साथ सेट कर लेना है। तो यहाँ पे देखें मैंने तीन पिन्स लगा के इसको अच्छे से यहाँ पे सेट कर लिया है। अब सबसे पहले इसके सेंटर पे हम एक रफ सिलाई लगा लेंगे इस तरह से, ताकि ये अच्छे से यहाँ पे सेट हो जाए। कॉर्नर से हमने थोड़ा ऊपर करके इसको निकाल लेना है। उसके बाद सेम इसी तरह से एक सिलाई हम साइडों पे लगा लेंगे, लेकिन हाफ इंच की दूरी पे, क्योंकि बाद में हमने इसके साथ lace को स्टिच करना है। तो यहाँ पे मैं रफ़ सिलाई लगा रही हूँ इसको सेट करने के लिए, ताकि जब हम इसके ऊपर lace को स्टिच करें तो हमारी फिनिशिंग के साथ लगे। सिलाई लगाने के बाद देखें जो साइड से हमने कपड़ा छोड़ा हुआ है इसी के बीच में हमने इस गोटा lace को इस तरह से हाफ अंदर की तरफ करके रखना है। इसकी जगह आप कोई भी lace यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसको हाफ अंदर की तरफ करते हुए इसके ऊपर किनारे की सिलाई लगा दूँगी। ये देखें इस तरह से। अब आपने lace को बिल्कुल भी खिंचाव नहीं देना, बिल्कुल हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा सा अंदर की तरफ करते हुए इस तरह से सिलाई लगाते हुए जाएंगे। इसके अलावा जहाँ पे इसके कॉर्नर है वहाँ पे बस आपने lace को इस तरह से मोड़ लेना है और इसके ऊपर इसी तरह से सिलाई कर लेनी है।
इस तरह लेस लगाने के बाद अब गले की कटिंग कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने बुकरम का पीस लिया है, इसको डबल फोल्ड करके हमारी साढ़े पाँच इंच चौड़ाई बनती है और इसकी टोटल जो लंबाई है वो है आठ इंच। अब हम गले की चौड़ाई लेंगे चार इंच और इसकी लंबाई हम लेंगे पाँच इंच। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। उसके बाद इन दोनों निशानों को हम इस तरह से मिला देंगे और हल्की सी गोलाई दे देंगे इस तरह से। उसके बाद जहाँ पे इसकी गोलाई है वहाँ से नीचे तक हम दो इंच की लंबाई पे एक और निशान लगाएंगे। उसके बाद अंदर की तरफ हम हाफ इंच की दूरी पे एक और निशान लगाएंगे यहाँ पे और इन दोनों निशानों को इस तरह से मिला देंगे। उसके बाद एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए हम एक और निशान लगाएंगे कटिंग का और इसकी कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ पे आपने गले के सेंटर वाले पीस को संभाल के रखना है। जब हम गला पेस्ट करेंगे तब हम इसको यूज़ करेंगे। इस तरह से पेस्ट करते वक्त हमने जो सेंटर का पीस अलग से कट किया था उसको भी हम इस तरह से रखेंगे ताकि जितना चौड़ा गला हमने कट किया है उतना ही पेस्ट हो। अब इस तरह से इसको आयरन कर लेंगे और उसके बाद बीच से हम इस बुकरम को हटा देंगे। उसके बाद थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए हम बाकी कपड़े की कटिंग कर लेंगे इस तरह से, और जहाँ इसके कॉर्नर से वहाँ पे इस तरह से कट लगा लेंगे ताकि हम इसको इस तरह से मोड़ के सिलाई कर सकें। यहाँ पे देखें साइड वाला कपड़ा फोल्ड करके इसके ऊपर मैंने सिलाई लगा ली है। उसके बाद इस गले को हम इस तरह से बीच में रखेंगे और पिन के साथ इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखें मैंने पिन्स लगा ली हैं। उसके बाद हम इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। अब एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर लेंगे और पूरे गले के ऊपर छोटे-छोटे से कट्स लगा लेंगे ताकि पलटने के बाद गले में फिनिशिंग आए। अब इसको हम इस तरह से पलट लेंगे और इसके कॉर्नर्स को किसी भी नोकीली चीज़ की मदद से इस तरह से बाहर की तरफ कर लेंगे। ये देखें इस तरह से। उसके बाद हम इस गले को अच्छे से आयरन कर लेंगे। इस तरह से आयरन करने के बाद अब गले के लिए हमने लटकन बनानी है। तो उसके लिए मैंने स्क्वायर पीसेस लिए हैं जिनकी चौड़ाई और लंबाई हमने चार इंच ली है। उसके बाद इन दोनों पीसेस को इस तरह से मिलाते हुए हमने पहले इसको इस तरह से फोल्ड करना है, फिर इस तरह से। उसके बाद ऊपर वाली साइड से हमने इसकी इस तरह से कटिंग कर लेनी है गोलाई की शेप में। ये देखें हमारा पीस जो है वो इस तरह से गोलाई की शेप में कट हो चुका है। अब बीच से हम दोनों पीसेस को अलग कर लेंगे बिल्कुल बराबर। तो इस तरह से देखें ये हमारे चार पीसेस कट हो चुके हैं। अब दो दो पीसेस को हम इस तरह से मिलाएंगे और इनके ऊपर नीचे की साइड एक पैर की सिलाई लगा लेंगे।
इस तरह सिलाई लगाने के बाद छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे ताकि पलटने के बाद इसमें फिनिशिंग आए। अब इसको इस तरह से पलट लेंगे और इसको अच्छे से आयरन कर लेंगे। अब इसी तरह से मैंने बाकी के पीसेस बना के रखे हैं। उसके बाद ये जो नीचे वाली गोलाई है इसके ऊपर आपने इस लेस को स्टिच कर लेना है। ये देखें इस तरह से। अब इसी तरह से बाकी के सारे पीसेस के ऊपर हम लेस को स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे देखें सबके ऊपर हमने लेस को स्टिच कर लिया है। उसके बाद हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और इस तरह से इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। अब एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद इसको इस तरह से पलट लेंगे और किसी भी नोकली चीज़ की मदद से इसके कॉर्नर्स को इस तरह से बाहर की तरफ निकाल लेंगे। तो अब यहाँ पे मुझे एक लटकन के लिए तीन लेयर चाहिए। तो यहाँ पे देखें ये मैंने तीनों पीसेस बना के रखे हैं इस तरह से। इसके अलावा इन सिंगल लटकन को आप दुपट्टे के पल्लू के ऊपर और दामन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, इवन स्लीव की डिज़ाइनिंग में भी। तो ये ऐसे ही मैंने आप लोगों को बता दिया है ताकि आप लोगों को आइडिया मिल जाए। तो अब आ जाते हैं उस लटकन की तरफ जो हमने थ्री लेयर्स के साथ बनानी है। तो उसके लिए ये टसल मैंने खुद से बनाई है नॉर्मल रील के साथ, जो कि आपको बनी बनाई ईजिली शॉप से भी मिल जाएगी। इसके अलावा अब मैं यहाँ पर पहले टसल को सुई की मदद से अच्छे से यहाँ पे धागे के साथ सेट कर रही हूँ। ये देखें इस तरह से। उसके बाद अब हमने दो छोटे से मोती लेने हैं, छोटी साइज़ वाले, इस तरह से। उसके बाद हमने ये एक लटकन लेनी है और इस तरह से हमने सुई को बाहर की तरफ निकालना है। उसके बाद अगेन हमने दो छोटे पर्ल्स लेने हैं और एक बड़ा, इस तरह से, और लटकन को हमने इसी तरह से दोबारा से स्टिच कर लेना है। ये देखें। उसके बाद अगेन हम दो पर्ल्स लेंगे, छोटे वाले और एक बड़ा वाला, और थर्ड लेयर को भी हम इसी तरह से बनाएंगे। ये देखें। उसके बाद अब आप ऊपर से इसको थोड़ा सा पक्का कर लें ताकि ये खुले ना, और इस लटकन को आप ब्लाउज़ में गले के आगे या डोरी के साथ कहीं पर भी स्टिच कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हमने इसको गले के आगे स्टिच कर लेना है। यहाँ पे मैंने दो बना के रखी हैं, ये देखें इस तरह से गले के आगे लगाने के लिए। उसके बाद अब हमने इसको पर्ल्स के साथ स्टिच करना है ऊपर की साइड। तो यहाँ पे मैं छोटा पर्ल ले रही हूँ और एक बड़े साइज़ का। उसके बाद अगेन एक छोटा। अब इसको हम सिंपल गले के आगे स्टिच कर लेंगे। ये देखें इस तरह से।
बैक साइड से हम इसको अच्छे से पक्का कर लेंगे। अब इसी तरह से हम दूसरी लटकन भी लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए गला बन के तैयार हो गया है। ऊपर की साइड हमने पर्ल्स स्टिच कर लिए हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। साथ में लगे घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे।
तो मिलते हैं।
हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।